हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में, जिसके माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि ippb mobile banking app के एक नए प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के बारे में। देखिए, जब आप अपने ippb mobile banking app को ओपन करते हैं, वहां पर एक प्रॉब्लम दिखाता है कि user account is locked, please try after some time. देखिए कैसे हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और क्या हम गलती करते हैं जिसके कारण यह प्रॉब्लम शो करता है, इससे रिलेटेड पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो बने रहिए इस वीडियो के लास्ट तक। देखिए, हम अपना ippb mobile banking app को ओपन करेंगे। देखिए, यहाँ पर आपको अपने एप्लीकेशन का mpin फिलअप करना होगा। नेक्स्ट हम mpin फिलअप करते हैं। तो मान लीजिए हम कोई अदर mpin फिल कर रहे हैं। नेक्स्ट एक बार और फिल करते हैं। नेक्स्ट वंस अगेन फिल करेंगे, कोई अदर। नेक्स्ट फिल करेंगे। देखिए, मैंने तीन बार रॉन्ग mpin फिल किया है, तो उसके बाद यह हमारे पास प्रॉब्लम शो करने लगा कि user account is locked, please try after some time. मतलब कि अगर कोई अदर व्यक्ति आपके ippb mobile banking app में तीन बार रॉन्ग mpin फिल करेगा तो आपका जो अकाउंट है वह कुछ समय के लिए लॉक्ड हो जाएगा। तो इसको अगर आप चाहते हैं सॉल्व करना तो दो तरीका है। फर्स्ट यह है कि आप कुछ देर बाद ट्राई करें और जो करेक्ट mpin है उस mpin को फिल करके। अदरवाइज सेकंड यह है कि फॉरगेट mpin को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ दे रहा है कि do you want to register again, next हम ओके कर लेंगे। और यहाँ पर जो आपसे डिटेल्स मांगे जा रहे हैं जैसे कि account number, customer ID, date of birth और मोबाइल नंबर, इन सारे डिटेल्स को फिल करके रजिस्टर पे क्लिक करके वंस अगेन हम एक नया mpin क्रिएट करके इजीली लॉगिन करके हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको लाइव दिखा देता हूं कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो पहले मैं इन सारे डिटेल्स को फिल कर लेता हूं। नेक्स्ट हम रजिस्टर को सेलेक्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर आप एक नया mpin बनाएंगे। तो मान लीजिए कोई mpin बना लेते हैं। नेक्स्ट हम री इंटर कर देंगे और डाउन साइड जो सेट mpin दिया हुआ है उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे।
नेक्स्ट जो भी आपका ippb से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर सिक्स डिजिट का ओटीपी जाएगा। नेक्स्ट हम उस ओटीपी को वेरीफाई कर लेंगे और सबमिट कर देंगे। देखिए रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली। नेक्स्ट हम login को सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट जो आप न्यू mpin बनाए हैं उस mpin को यहाँ पर फिल करेंगे। देख यहाँ पर हमारा एप्लीकेशन ओपन हो जा रहा है, बट ये भी हो सकता है कि कुछ केसेस में आपका ऐप न ओपन हो, लेकिन जब आप आधे घंटे के बाद ट्राई करेंगे और सही mpin फिल करेंगे तो ईजिली आपका ऐप ओपन हो जाएगा और आप उस प्रॉब्लम से रिजॉल्व पा जाएंगे। So thanks for watching this video.